पाकिस्तान का प्रधानमंत्री साल में तीन सौ चौंसठ दिन तो मांगता ही मांगता है, तीन सौ पैंसठवें दिन भी again he started begging India for talks.
Ishaq Dar को सस्ती तिजारत सिर्फ भारत से ही क्यों नजर आती है लगारी साहब?
दुश्मन से तो ना मांगो भीख यार।
वाकयतन भारत भारत से ही सस्ती तिजारत मुमकिन है और सरमायाकार भी यही चाहते हैं, कोई दूसरा मुल्क नहीं।
आप अपने साथी, अपने दोस्त, अपने रिश्तेदारों से भीख मांगते हैं, वो आपका पर्सनल मैटर है, हम नहीं कहते कि आप मांगो ना मांगो।
देखिए, ये कोई आसान काम नहीं है। अगस्त बीस उन्नीस के बाद काफ़ी हद तक मामला ख़राब हो चुके हैं।
इंडिया वगैरह हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं क्योंकि ज़राअत के अंदर वो हमसे भी बहुत अच्छे हैं।
ये जो आप किस हद तक यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान तजारत जो है वो बहाल होनी चाहिए?
वो एक तो पैदावार बहुत अच्छी ले रहे हैं और दूसरा वो कि सस्ती भी हैं चीज़ें।
लेकिन आप दुश्मनों से भी भीख मांगते हैं, हमसे बात कर लो, हमसे बात कर लो, प्लीज सर हमसे बात कर, एक बार तो बात कर लो सर, कोई बात नहीं। ये उस टाइप के,
और अगर बहाल होनी चाहिए तो वो कौन से फैक्टर्स हैं एज ए सफारत कारी के तौर पर या वजारत ख़ारजा के तौर पर कि जिसको दोनों तरफ से इस इन चीज़ों को बेहतर करने की ज़रूरत है और दोनों मुल्कों के क्या ये मफाद में है सर?
पता नहीं क्या ये पाकिस्तानी माइंडसेट है, ये क्या खाते हैं, इनके खाने में कुछ मिला हुआ है, I don't know. मुझे नहीं बात समझ में आती कि आप भीख क्यों मांगते हैं। और हम लोग बिजी हो गए, you know Bangladesh में जो हुआ, शेख हसीना का फिर भारत आना, फिर बोलना कि जी हम तो लंदन जाएंगे, ये सब, इन सब चीजों में हम लोग बहुत बिजी थे। पीछे से शहबाज शरीफ की एक स्पीच है, ये स्पीच उन्होंने दी legislative assembly, quote unquote, Azad Jammu and Kashmir में। पीओके है जिसका असली नाम, लेकिन ये लोग कहते हैं आजाद जम्मू एंड कश्मीर। पहली बात तो मुझे ये समझ में नहीं आती कि आजाद कहने की क्या जरूरत है। क्या ये लोग आजाद बलूचिस्तान कहते हैं या आजाद खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं या ये आजाद पंजाब कहते हैं या आजाद सिंध कहते हैं? नहीं ना, नहीं कहता ना, यानी कि कुछ दाल में काला है, कुछ मन में चोरी है। एनीवे, शहबाज शरीफ क्या कहता है साहब, ये एक तो इन दिस, ये यौम इस्तेहाल कश्मीर, यौम इस्तेहाल कश्मीर, ये भी फ्रॉड है। ये हर साल मनाते हैं पांच अगस्त को, ठीक है जी, क्योंकि पांच अगस्त को भारत ने तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटा दिया था। तो यौम इस्तेहाल ए कश्मीर, ये आधे पाकिस्तानियों को खुद नहीं पता होगा यौम इस्तेहाल कश्मीर का क्या मतलब है। सारा अरबी जबान को लेकर फर्जीवाड़ा है इन लोगों का। एनीवे, यहां पे साहब एक दंदनाती हुई तकरीर दी इसने, शहबाज शरीफ ने, और बोला कि भारत बड़ा जुल्म कर रहा है कश्मीर में और ये कर रहा है वो कर रहा है, दुनिया भर की इसने बातें करी और बोला कि भारत को बात करनी चाहिए। यानी कि पाकिस्तान का प्रधानमंत्री साल में तीन सौ चौंसठ दिन तो मांगता ही मांगता है, तीन सौ पैंसठवें दिन भी, यानी कि on fifth of August again he started begging India for talks.
पता नहीं क्या ये पाकिस्तानी माइंडसेट है, ये क्या खाते हैं, इनके खाने में कुछ मिला हुआ है, I don't know. मुझे नहीं बात समझ में आती कि आप भीख क्यों मांगते हैं इतनी। दुश्मन से तो ना मांगो भीख यार। आप अपने साथी, अपने दोस्त, अपने रिश्तेदारों से भीख मांगते हैं, वो आपका पर्सनल मैटर है, हम नहीं कहते कि आप मांगो ना मांगो, लेकिन आप दुश्मनों से भी भीख मांगते हैं, हमसे बात कर लो, हमसे बात कर लो, प्लीज सर हमसे बात कर, एक बार तो बात कर लो सर, कोई बात नहीं। ये उस टाइप के हैं। अब ये देखिए, ये क्या क्या रहा है, ये क्या ये रहा है कि साहब he criticized India's actions in the region, particularly since the revocation of Jammu and Kashmir semi-autonomous status and condemned the ongoing human rights violations. Shahbaz Sharif के बाप को नहीं पता कश्मीर में क्या हो रहा है, क्योंकि शहबाज शरीफ का बाप ना शहबाज शरीफ, अगर इसका कोई बेटा है मुझे नहीं पता, ये कभी कश्मीर नहीं आया। कोई पाकिस्तानी, कोई भी पाकिस्तानी जो स्टूडियो में बैठ के लाहौर में या कराची में भौंकता है भारत के खिलाफ, ये इनके बाप, इनके बेटे, इनके खानदान में कोई कश्मीर नहीं आया, कोई कश्मीर आया नहीं। लेकिन कश्मीर के बारे में बातें ऐसी करते हैं ये लोग, फ्रॉडिया जो कौम है, 420 कौम है ये, 24-25 करोड़ की, ये ऐसे फ्रॉडिया हैं यार ये। मैं मतलब मुझे I sometimes I am surprised कि पूरी कौम चोर कैसे हो सकती है। पूरी कौम ने कभी कश्मीर नहीं देखा, क्योंकि जो इलीगली कश्मीर आया, जो गलत रास्ते से कश्मीर आया, वो तो जमीन के नीचे है। तो इनको स्टोरीज कौन सुना रहा है ये? इनको, इनको ये जो कश्मीर के बारे में कहानियां हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है और बड़ा ये हो रहा है वो हो रहा है, ये कहानियां इनको कौन सुना रहा है, मुझे अभी तक ये समझ में नहीं आया। Who is this person who is telling them these stories? क्योंकि इन्होंने खुद तो देखी नहीं, खुद तो इन्होंने देखा नहीं कश्मीर, वो कहानियां खुद देखी नहीं इन्होंने, इनको खुद पर्सनल फर्स्ट हैंड नॉलेज नहीं है। ये खुद के व्हाट्सएप मैसेज पढ़ते हैं, ये खुद के फॉरवर्ड पढ़ते हैं, खुद टिकटॉक बनाते हैं, खुद उस पर लाइक का बटन दबाते हैं, खुद खुश हो जाते हैं, अपना इकोसिस्टम इन्होंने बना रखा है। अच्छा, चलते चलते इन्होंने फिलिस्तीन को भी लपेट दिया कि फिलिस्तीन में बड़ा जुल्म हो रहा है। यार देखो, मैं पाकिस्तानियों से एक बात कहता हूं कि तुम लोगों में बड़ा बड़ा जोश है फिलिस्तीन को लेके, और ठीक है तुम्हारी मर्जी है यार, तुम्हें लगता है कि वो भी मुसलमान है, तुम भी मुसलमान हो, और तुम्हारी रगों में खून दौड़ता है, गर्म खून है, गर्म जोश है, जाओ करो कुछ फिलिस्तीन के लिए। मैं तो कहता हूं फिलिस्तीन के लिए तुम्हारी सरकार 2 रुपए भेजने की औकात है नहीं उसको फिलिस्तीन, 2 रुपए। जब हमारे पास एटम बम होगा तो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं होगा, वो पूरे आलम इस्लाम का होगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह बोला, खा के डकार मारी, सो गए। हुआ क्या ये तो समझाओ यार हमें।
तुम लोग जाते क्यों नहीं फिलिस्तीन? सिर्फ स्टूडियो से भौंकना है, फिलिस्तीन भौंकना है, कश्मीर भौंकना है, सिर्फ भौंकते रहना, मतलब काम कुछ नहीं करना। कितने 420 लोग हो यार तुम लोग। अभी हर रोज कोई ना कोई गाना शुरू कर देता है यूट्यूब पे। मैं तो हैरान इस चीज से नहीं हूं, आपको पूरा हक है बोलने का यार, आपको भारत के खिलाफ बोलना है, आपका 100% हक है, मैं सपोर्ट करता हूं। आपको इसराइल के खिलाफ बोलना आपका पूरा हक है, लेकिन कुछ करो तो यार, लाहौरियों कुछ करो। ये कढ़ाई खा के, पाए खा के, बिरयानी खा के सो जाते हो, मोटी मोटी गर्दनें लेके, मोटे मोटे पेट लेके। I am shocked, more than shocked, I am disgusted यार। ये कैसी अजीब सी कौम है यार, ये कैसे लोग हैं, ये ये हैं कैसे लोग जो रोज बकवास करते हैं लेकिन एक उंगली उठाने को राजी नहीं है। ये ऐसी कौम है जो डंकी मार के सऊदी अरेबिया पहुंच जाती है भीख मांगने के लिए, इराक पहुंच जाती है भीख मांगने के लिए, ठीक है, ये कनाडा पहुंच जाती है चोरी से, ये यूरोप के और मुख्तलिफ शहरों में पहुंच जाती है चोरी से, ये दुनिया में हर जगह चोरी से पहुंच जाती है। ये इतने बड़े चोर हैं, इतने बड़े खुदगर्ज हैं, इतने बड़े फ्रॉडिया हैं कि जो इनके मुसलमान भाई हैं, जो शेख हैं, आज शेख माफी मांग रहे हैं हाथ जोड़ के यार। I think UAE का कौंसिल जनरल था वो कराची में, उस भाई ने हाथ जोड़ लिया, उसने बोला यार तुम पागल वागल हो क्या, तुम वहां पे आते हो हमारे देशों में, वहां पे आके तुम प्रोपेगेंडा करते हो। इनको मैं बता रहा हूं इनको क्या प्रॉब्लम हो गई शेखों से। अच्छा, जिनसे भीख मांगते हैं, जिनसे भीख मांगते हैं उन्हीं को गाली देते हैं। तो वो जो शेख था, जो उनका consul general, I think is one of the diplomats, is based out of Karachi, इसने इनको 3-4 दिन पहले लथाड़ा पाकिस्तानियों को, कह रहा है यार तुम लोग बड़े गद्दार किस्म के हो यार। तो मैं कौंसिल जनरल साहब, अगर आप सुन रहे हैं ना यूएई के, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। आपको क्या लगा ये आपके मुल्क के सगे होंगे क्योंकि आप इनको पैसा दे रहे हैं? 1947 में ये भारत माता की पीठ पे खंजर डाल के इन्होंने पाकिस्तान बनाया था। ये गद्दारों का मुल्क है पूरा। 50% जो जेल में है वो पाकिस्तानी पड़े हुए हैं। ये जाते हैं गल्फ कंट्रीज में, वहां पे भी नेतागिरी शुरू, वहां पे भी फिलिस्तीन फिलिस्तीन। वो कहते हैं तुम पागल वागल हो क्या?